नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 20 अप्रैल दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। नागौर जिले के कुचेरा में राष्ट्रीय लोकतांत्रिक दल और भाजपा के कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। इस दौरान दोनों पक्षों के बीच जमकर लात घूंसे चले। घटना में कुचेरा नगर पालिका अध्यक्ष तेजपाल मिर्धा के सिर पर चोट लगी। मामले की गंभीरता को देखते हुए कुचेरा पुलिस मौके पर पहुंची और मोर्चा संभाला। दरअसल कुचेरा में एक बूथ पर आरएलपी और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में कहासुनी हो गई। इसके बाद मामला हाथापाई तक पहुंच गया। पहले भाजपा के कार्यकर्ताओं ने रालोपा के कार्यकर्ताओं के साथ मारपीट की। उसके बाद रालोपा के कार्यकर्ताओं ने पत्थर फेंके। इसमें एक पत्थर कुचेरा के चेयरमैन तेजपाल मिर्धा के सिर में भी लगा, जिससे वो घायल हो गए। आरोप है कि रालोपा के कुछ कार्यकर्ता वोट देने जाने वालों को रालोपा के पक्ष में वोटिंग करने के लिए कह रहे थे। इसी दौरान भाजपा के कार्यकर्ता वहां पहुंच गए और दोनों पक्षों के बीच कहासुनी हो गई। इसके बाद मामला हाथापाई तक पहुंच गया। डूंगरपुर स्पेशल पोक्सो कोर्ट ने नाबालिग का अपहरण कर उसका रेप करने के मामले में आरोपी को दोषी करार देते हुए उम्र कैद की सजा सुनाई है। साथ ही दो लाख सत्तर हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया। सरकारी वकील योगेश जोशी ने बताया कि धम्बोला थाने में पिता ने दी रिपोर्ट में बताया कि वह और उसकी पत्नी अहमदाबाद में मजदूरी करते हैं। घर पर उसके माता पिता, पंद्रह वर्षीय बेटी और तीन छोटे बच्चे रहते हैं। दो सितंबर 2022 को उसकी पंद्रह वर्षीय बेटी घरेलू सामान लेने घर से गई थी, जो वापस नहीं आई। काफी तलाश की लेकिन कोई सुराग नहीं लगा। बाद में पता चला कि माल खोलड़ा निवासी मुकेश उसकी बेटी का अपहरण कर ले गया है। पुलिस ने 9 नवंबर को नाबालिग को अहमदाबाद से डिटेन किया। नाबालिग ने बताया कि मुकेश उसका अपहरण कर ले गया था और एक माह तक उसके साथ दुष्कर्म किया, जिस पर पुलिस ने पोक्सो एक्ट में मामला दर्ज कर आरोपी मुकेश को गिरफ्तार कर कोर्ट में चालान पेश किया। जोधपुर सेंट्रल जेल में उम्र कैद की सजा काट रहे आसाराम को राजस्थान हाईकोर्ट से राहत मिली है। हाईकोर्ट ने सुनवाई के बाद आसाराम को निजी आयुर्वेद अस्पताल में इलाज के लिए सात से दस दिन की और मोहलत दी। आसाराम को सुबह अस्पताल में भर्ती होना था, लेकिन लोकसभा चुनाव के पहले चरण के मतदान के कारण पुलिस जाब्ता कम होने से भर्ती नहीं किया गया। दरअसल आसाराम को 21 मार्च को जोधपुर के निजी आयुर्वेद अस्पताल में इलाज की अनुमति मिली थी। 25 मार्च को आसाराम को इलाज के लिए भर्ती किया गया था। 2 अप्रैल को उसे वापस सेंट्रल जेल ले आए। इसके बाद आसाराम की ओर से हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। इसमें उसने इलाज के लिए फिर से अस्पताल में भर्ती कराने की मंजूरी मांगी थी।
मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने दावा किया है कि भाजपा की लगातार तीसरी बार केंद्र में सरकार बनेगी और प्रदेश में सभी 25 की 25 सीटें हासिल कर जीत की हैट्रिक भी हम लगाने जा रहे हैं। पीएम मोदी को लेकर लोगों में उत्साह है, जनता को उनको फिर से पीएम बनाने के लिए उत्साह के साथ मतदान किया। जोधपुर आए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने एयरपोर्ट पर मीडिया से अनौपचारिक बातचीत में कहा कि राजस्थान में लोकसभा चुनाव में हैट्रिक लगाना तय है। पश्चिमी राजस्थान में पानी के मुद्दे पर उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से इस वर्ष हमने पानी को प्राथमिकता में रखा है। जितनी भी लंबित योजनाएं हैं उनको मूर्त रूप देकर जनता को राहत दी जाएगी। ईआरसीपी, यमुना जल समझौता, हिमाचल के पौंग बांध से 10 फीट पानी लेना और पंजाब से हमारी 15 किलोमीटर कच्ची इंदिरा गांधी नहर है, उसे पक्का करना भी हमारी प्राथमिकता है। इसके लिए बजट मंजूर कर दिया गया है। नर्मदा नहर को आगे बढ़ाने पर काम होगा। कोटा जिले में पति ने शराब के नशे में पत्नी की हत्या कर दी, इसके बाद वहां से फरार हो गया। मामला अनंतपुरा थाना इलाके का है। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। डॉग स्क्वाड व एफएसएल की टीम को बुलाया गया। चार घंटे बाद पुलिस ने आरोपी पति को हिरासत में ले लिया। एसआई लोकेश ने बताया कि सूचना मिली कि स्काई पार्क के पास पत्थर के स्टॉक पर एक महिला का शव पड़ा है। महिला की पहचान 35 वर्षीय सायरा के रूप में हुई। पूछताछ के दौरान आसपास के लोगों ने बताया कि रात 10 से 11 बजे दोनों पति पत्नी साथ में थे। पति सुनील से सायरा का झगड़ा हुआ था। इस दौरान दोनों ने शराब पी पी थी। सायरा की हत्या के बाद पति गायब हो गया, जिसे सुबह राउंड अप किया। पति ने हत्या की बात कबूल कर ली है। उससे हत्या के कारणों के बारे में पूछताछ की जा रही है। बूंदी जिले के तलेड़ा थाना क्षेत्र में सड़क हादसे में दो युवकों की मौत हो गई। दोनों युवक बाइक से देर रात बूंदी की तरफ जा रहे थे। गोविंदपुर बावड़ी के पास स्पीड ब्रेकर पर दोनों उछल गए और बाइक पेड़ से टकरा गई। यतेंद्र की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि कुलदीप की इलाज के दौरान मौत हो गई। मौत के बाद परिवार के सदस्य सदमे में हैं। 22 वर्षीय यतेंद्र मीणा ललावता थाना इटावा व इकतीस वर्षीय कुलदीप चतुर्वेदी कैनाल रोड गायत्री विहार कोटा के रहने वाले थे। दोनों चंद्रेशल रोड पर लॉन्ड्री का काम करते थे। यतेंद्र परिवार में इकलौता था, उससे बड़ी बहन है, जबकि कुलदीप शादीशुदा था, उसके तीन बच्चे हैं। एसआई देशराज सिंह ने बताया कि मामले की जांच शुरू कर दी है। हरियाणा के युवाओं ने बेरोजगारी को लेकर राज्य सरकार पर एक अनोखे ढंग से तंज कसा है। उन्होंने सोशल मीडिया पर शादी का एक कार्ड वायरल किया है, जिसमें बेरोजगार की सीईटी यानी common eligibility test group C भर्ती में शादी तय होने की बात बताई गई है। साथ ही इस शादी में आने का इनविटेशन राज्य की पूरी जनता को दिया गया है। बेरोजगार युवाओं ने इस शादी कार्ड के जरिए सरकार की भर्ती प्रक्रिया पर सवाल उठाए हैं। कार्ड का बाकायदा पूरी शादी के कार्यक्रमों के साथ व्यवस्थित किया गया है। इसमें शादी का स्थान करनाल का पुराना बस अड्डा है। इसके मांगलिक कार्यक्रमों में बेरोजगार मिलन समारोह, बारात प्रस्थान, बेरोजगारों का सड़कों पर रोष और फेरे होंगे। शादी अभिलाषी समस्त हरियाणा की जनता और विनीत राज्य के सभी बेरोजगार बनाए गए हैं। इस कार्ड को महम के निवासी दीपक फोगाट ने अपने एक्स हैंडल पर पोस्ट किया है। पंजाब के गुरदासपुर में हरदुशन्नी रोड पर चल रहे क्राफ्ट बाजार में मेला प्रबंधकों की लापरवाही से एक युवक की जान चली गई, जबकि दूसरा गंभीर रूप से जख्मी हो गया। आपको बता दें कि मेला प्रबंधकों ने लोगों को आकर्षित करने के लिए मेले में तीस तीस फुट ऊंचे लोहे के टावर लगा रखे थे। इन टावरों को जमीन पर गाड़ा नहीं गया था, केवल जमीन पर रख कर काम चलाया जा रहा था। शाम के समय चली तेज आंधी के कारण लोहे का एक बड़ा टावर गिर गया, जिसमें मेला देखने आया एक युवक को चपेट में ले लिया। युवक के साथ आए उसके दोस्त ने उसे इलाज के लिए निजी अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। थाना सदर पुलिस ने बताया कि मृतक युवक की पहचान अरविंदर कुमार निवासी कलीजपुर के रूप में हुई है। मृतक अरविंदर कुमार की चार माह पहले शादी हुई थी। पुलिस मामले की जांच कर रही है। धौलपुर जिले के बाड़ी उपखंड क्षेत्र के गुर्जरा कला गांव के ग्रामीणों ने लोकसभा चुनाव का बहिष्कार कर दिया। सड़क समस्या को लेकर लोगों ने वोट नहीं डाला। विगत पंद्रह साल से ग्रामीणों की सड़क की समस्या बनी हुई है। ग्रामीणों ने प्रशासन को कड़े शब्दों में चेतावनी दी थी कि जब तक सड़क निर्माण का आश्वासन नहीं मिलेगा तब तक वोट नहीं करेंगे। स्थानीय ग्रामीण सुखदेव सिंह ने बताया कि सड़क समस्या को लेकर स्थानीय राजनेताओं से लेकर जिला प्रशासन के आला अधिकारियों को लिखित में शिकायत पत्र देकर अवगत करवाया गया, लेकिन सरकार और प्रशासन ने किसी भी नुमाइंदे ने सड़क समस्या से निजात दिलाने की जहमत नहीं उठाई है। स्कूल जाने के लिए बच्चों को सबसे अधिक परेशानी होती है। खेतों की पगडंडी के रास्ते में ग्रामीणों को शहर और कस्बा का सफर तय करना पड़ता है। बाड़मेर जिले में नेशनल हाईवे अड़सठ पर दो बाइक के बीच आमने सामने की भिड़ंत हो गई। इससे बाइक सवार दो युवकों की मौत हो गई, वहीं दो युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। घटना ग्रामीण थाना हरसानी कांटे के पास की है। सूचना मिलने पर पुलिस पहुंची। पुलिस के मुताबिक सूचना मिली थी कि हरसानी फांटा होटल के पास दो बाइकों के बीच भिड़ंत हो गई है। हादसे में बाइक सवार चार युवक गंभीर रूप से घायल हो गए। चारों को आसपास के लोग बाड़मेर मेडिकल कॉलेज के हॉस्पिटल लेकर आए। वहां पर डॉक्टरों ने नारायणराम निवासी कपूरडी और रेखाराम निवासी जलीपा अगौर को मृत घोषित कर दिया। वहीं दो गंभीर घायल मग्गाराम निवासी चवा व प्रेमाराम निवासी कपूरडी का हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। फिलहाल हादसे को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है। पंजाब के बरनाला में प्राइवेट स्कूल की बस ट्रक से टकरा गई। हादसा बरनाला चंडीगढ़ हाईवे पर धनौला के पास हुआ। घटना में बस ड्राइवर, महिला हेल्पर के अलावा चौदह स्कूली छात्र घायल हो गए। सभी घायलों को उपचार के लिए धनौला सिविल अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। हादसे का शिकार हुई बस दानगढ़ गांव के ग्रीनफील्ड कॉन्वेंट स्कूल की है।
बस ड्राइवर बूटा सिंह ने बताया कि सुबह करीब आठ बजे अलग अलग गांवों से छात्रों को लेकर स्कूल की तरफ जा रहे थे। बस में करीब 40 छात्र थे। रास्ते में बस के सामने से जा रहे ट्रक के साथ टक्कर हो गई। डीएसपी सतवीर सिंह ने बताया कि शुरुआती जांच में सामने आया है कि ड्राइवर लापरवाही से बस चला रहा था। सामने ट्रक यू टर्न ले रहा था। ड्राइवर ने बस स्लो नहीं की और सीधा ट्रक से टकरा गई। धनौला थाना में ड्राइवर बूटा सिंह के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। बस की भी जांच की जाएगी।